Hello friends, welcome to our new video of Future Retail. तो फ्रेंड्स, Future Retail में जो है फ़िलहाल तो हमें गिरावट देखने को मिल रही है कुछ लास्ट ट्रेडिंग डे से, जहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टी फाइव रुपीज़ का हाई बनाया था। यहाँ पे अगर हम ट्यूसडे की बात करेंगे तो, तो उसके पीछे भी बहुत से रीजंस थे, लेकिन उसके बाद हमें जो है थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है कंटिन्यूसली। उसी बीच कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी Future Retail से रिलेटेड आए हैं जो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी जो है हमारे चैनल के थ्रू शेयर किए हैं। तो आगे भी ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप मेरे चैनल के थ्रू जो है पाते रहेंगे Future Retail और Future Group का जो भी केस चल रहा है उसके बारे में। उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि ऑन टाइम आपको सारी डिटेल्स मिल सके। तो जल्दी से जो अपडेट है इंपॉर्टेंट आज का वो शेयर करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखिए, Future Retail lenders to meet on Saturday to decide on future course of action. तो Future Retail के जो लेंडर्स है ऑलमोस्ट 27 बैंक्स है, वो सारे अभी सैटरडे को यानी आज के दिन जो है मिलने वाले हैं और उसके ऊपर कुछ ना कुछ आउटकम जो है लाने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि Future Retail ने जो है हायर कोर्ट से जो है और सुप्रीम कोर्ट से जो है 10 डेज का टाइम मांगा है, जहाँ पे वो यहाँ पे आप देख सकते हो lenders to troubled retail chain Future Retail will meet on Saturday to discuss next steps. Next step क्या किया जाएगा उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो, including legal options after the company sought 10 days time from the Supreme Court to work out settlement. तो जो 3500 का जो किस्त था वो चुकाना था Future Retail को, जो कि वो चुकाने में जो है सक्सेसफुल नहीं रहे और उसी के वजह से जो है अभी यहाँ पे लेंडर्स उनका मीटिंग रखने वाले हैं। While senior bank executive have been reviewing the case on regular basis, Saturday's meeting assumed significant light on the Supreme Court hearing, banking sources said. Executive of Bank of India said media interaction after the December quarter results that accounts was already being treated as a non-performing asset. तो जो दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट था वो कुछ अच्छा नहीं था और उसी के बाद जो है ये Future Retail का जो अकाउंट है वो बैंक एग्जीक्यूटिव्स ने जो है ऑलरेडी एनपीए के अंडर कंसिडर करना चालू कर दिया है। The bank has proactively made 47% provisioning, which is higher than requirement of 40%. Its exposure, uh, like is about rupees 1047 crore. तो ये सारी चीज़ें रहेगी फ्रेंड्स यहाँ पे। अगर ओवरऑल हम यहाँ पे चीज़ें डिस्कस करेंगे तो एसबीआई जो है लीड करेगा ये जो लेंडर्स का मीटिंग रहेगा इसके ऊपर, और किस तरीके से जो है Future Retail non performing assets में आ सकता है उसके बारे में पॉसिबल सॉल्यूशंस ले, अ, जो है, अ, क्रिएट किए जाएँगे और किस तरीके से जो है पैसे वसूल कर सकते हैं बैंक्स जो लेंडर्स है वो Future Group से, उसके बारे में भी डिस्कशन होगा। तो उसमें क्या-क्या पॉसिबल वेज हो सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो। Bank of India executive explain the options available before lenders including Invoking provision of bankruptcy law, तो बैंक्रप्सी लॉ के हिसाब से किस तरीके से जो है, अ, प्रोविजनिंग की जाएगी। The other option available is to invoke the personal guarantees provided for loans, the bank's executive said. तो दूसरा ऑप्शन ये है कि, अ, जो पर्सनल गारंटीज प्रोवाइड की गई है Future Retail की तरफ से बैंक्स को, उसका जो है सेल आउट किया जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अल्टीमेटली अगर आप देखोगे, अगर फ्यूचर ग्रुप बैंक्रप्सी की तरफ जाता है तो डेफिनेटली जो है एक तो <clears throat> Amazon को जो है उसके ऊपर बिडिंग लगा के अगर वो चाहता है RELIANCE FUTURE, अ, RETAIL के बिजनेस को ना खरीदे तो उनको खरीदना पड़ेगा, और अगर वो नहीं करते हैं, नहीं खरीदते हैं तो रिलायंस तो ऑलरेडी इंटरेस्टेड ही है। तो एनी how ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन है ये फ्यूचर ग्रुप के लिए पॉजिटिव बनती हुई नजर आ रही है हमें, क्योंकि अगर बैंक्रप्सी की तरफ जाता है तो डेफिनेटली रिलायंस इंडस्ट्रीज को बहुत बड़ा चांस रहेगा बाय करने के लिए। और अगर गारंटीज की अगर बात करते हैं कि जो गारंटीज है उनको सोल्ड आउट किया जाए, आ, जो इंडियन लेंडर्स है उनके स-, उनके साइड से, तो डेफिनेटली उसमें भी रिलायंस जो है काफ़ी इंटरेस्टेड रहेगा। तो on Thursday the consortium of 27 banks told Supreme Court that the money lent to Future Retail belongs to depositors and safeguard the public interest. The entire asset of Future Retail can be subjected to open bid by Amazon and Reliance with reserve price of 17,000 crore. तो इस प्राइस के ऊपर यानी 17,000 करोड़ के आसपास जो है बिड लग सकती है अमेजॉन और रिलायंस की तरफ से। और जहाँ पे हम बात करेंगे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डील थी रिलायंस की और, अ, फ्यूचर ग्रुप की, तो वो थी 24,713 करोड़, तो काफ़ी ऊपर है इस प्राइस से। अगर अमेजॉन सच में इंटरेस्टेड है तो उनको पूरा जो बिडिंग प्राइस की बिडिंग लगेगी हाईएस्ट उसके हिसाब से पे करना पड़ेगा, नहीं तो ऑल the way जो है रिलायंस इंडस्ट्री ये डील को जीत सकती है अगर बैंक्रप्सी की तरफ अगर ये पर्टिकुलर कंपनी जाती है, या फिर जो भी गारंटीज दी गई है उनको सोल्ड आउट करने के लिए जो लेंडर्स है वो अगर डिसीजन लेते हैं तो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन आइटम रहने वाला है कि किस तरीके का अप्रोच जो है आने वाले दिनों में जो है लेंडर्स लेते हैं। तो डेफिनेटली इस शेयर में वॉलेटिलिटी बहुत रहेगी, लेकिन कोई भी ऐसा डिसीजन जैसे कि ये दोनों में से कोई भी एक डिसीजन के ऊपर अगर लेंडर्स आते हैं आ, कि वो बैंक्रप्सी की तरफ जाने वाले हैं, या फिर दूसरा पॉइंट वो जो गारंटीज दी गई है फ्यूचर, आ, ग्रुप की तरफ से, डेफिनेटली वो कुछ स्टोर्स होंगे, फिजिकल स्टोर्स, जिनको फिर बैंक्स जो है सोल्ड आउट करने के लिए सोचेंगी। तो दोनों केसेस में जो है Future Retail का शेयर बहुत ज़्यादा जो है भागेगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छे प्राइस उसमें देखने को मिलेगी, क्योंकि दोनों ही केसेस में जो फ्यूचर ग्रुप चाहता है और जिस वजह से इस शेयर में तेज़ी आ सकती है, वो दोनों पॉसिबल वेज Future Retail के लिए अच्छे हैं। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स। आने वाले दिनों में बैंक्स किस तरीके के डिसीजन लेते हैं, सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से जो है फ्यूचर ग्रुप को जो है डिसीजन सुनाता है, उस पर बहुत सारी निगाहें रहेंगी सबकी हमारी। तो उसके लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.